तो दोस्तों, एक तरफ जहां पे अमेरिका के सेनेट में Pakistan के ऊपर आए प्रतिक्रिया से Pakistan और पाकिस्तानी मीडिया सदमे में है, तो वहीं पे अमेरिका के बाद अब Russia के तरफ से भी Pakistan को दिया गया एक बहुत बड़ा झटका। दोस्तों, कुछ दिन पहले ही पाकिस्तानी मीडिया में ये चर्चा में था कि Argentina Pakistan से JF-17 Thunder aircraft को खरीदेगा, जबकि इस बात के ऊपर कहीं पे भी कोई भी गवर्नमेंट की तरफ से घोषणा नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया में बगले बजाना शुरू कर दिया गया था। कुछ दिनों के बाद Argentina के तरफ से भी आधिकारिक रूप में बयान दिया गया कि Argentina के द्वारा Pakistan के जंग फाइटर को सिलेक्ट नहीं किया गया। पर दोस्तों, अब पाकिस्तानी मीडिया और Pakistan के गवर्नमेंट के सपने के ऊपर तब पानी फेर गया जब Argentina Russia के साथ एक बहुत बड़े मिलिट्री डील को करने के लिए नेगोशिएशन कर रहा है। ऐसे में माना जा रहा है कि Argentina Russia के बीच में जो डील को लेकर चर्चा किया जा रहा है उसके बाद जंग फाइटर गटर में गिर जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से Russia के द्वारा Pakistan के बड़े मंसूबे के ऊपर पानी फेर दिया गया और कैसे अब पाकिस्तानी मीडिया इसे लेकर रोना धोना कर रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, बीते कुछ हफ्तों के पाकिस्तानी मीडिया के रिपोर्टों को अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तानी मीडिया में एक तरीके से एक झूठे खबर को लेके कुछ हफ्तों से उछल कूद किया जा रहा था। पाकिस्तानी मीडिया के द्वारा खबर असल में फैलाया गया था कि Argentina के द्वारा Pakistan के जंग फाइटर मतलब JF-17 को खरीदने का इरादा बनाया गया है और एक तरीके से Pakistan के अंदर ऐसे उछल कूद शुरू किया गया कि खाली ये इरादे का खबर नहीं बल्कि Argentina ने जैसे कि Pakistan के जंग फाइटर को खरीद ही लिया। पर पाकिस्तानी मीडिया के इस प्रोपेगेंडा के ऊपर फुल स्टॉप तब लग गया जब Argentina के उच्च अधिकारियों के द्वारा ऑफिशियल बयान जारी करते हुए बताया गया कि Argentina ने अब तक कोई भी फाइटर aircraft को खरीदने के लिए अपना निर्णय नहीं लिया। मतलब Argentina के द्वारा साफ कर दिया गया है कि ये जो जंग फाइटर को लेकर पाकिस्तानी मीडिया में खबर फैलाया जा रहा है ये असल में fake news है। दोस्तों, ये खबर तो पाकिस्तानी मीडिया के लिए झटका था ही, लेकिन इसके बाद हाल ही में यूरेशियन टाइम्स में एक ऐसे रिपोर्ट को पब्लिश किया गया जो Pakistan के लिए और बड़ा झटका का कारण बन सकता है। वैसे अगर देखा जाए तो Pakistan बीते कुछ हफ्तों से कई बड़े बड़े झटके खा चुका है, जिनमें सी पैक का बंद होने तक के नौबत आ जाने के साथ साथ अमेरिका के अंदर Pakistan के लिए सैंक्शन का रास्ता तैयार करना तक शामिल है। पर इस बार Russia के द्वारा Pakistan को ऐसा झटका दिया जाएगा ये कभी Pakistan सोचा ही नहीं था। यूरेशियन टाइम्स के इस रिपोर्ट के मुताबिक Argentina के तरफ से जंग फाइटर के संभावनाओं को बैक बर्नर में डाला जा सकता है, क्योंकि Argentina अब Russia के साथ एक एक्सक्लूसिव मिलिट्री डील को लेके नेगोशिएशन कर रहा है। दोस्तों, रिपोर्टों के मुताबिक Argentina के द्वारा एक बजट फ्रेंडली aircraft को खरीदने के लिए टेंडर जारी किया गया था और इस टेंडर के रूप में Argentina के सामने कई देशों के द्वारा अपने फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया था। पर Argentina के बजट और एयरक्राफ्टों के कीमत को देखते हुए माना जा रहा था कि चाइना के द्वारा Pakistan के लिए बनाया गया जंग फाइटर इस रेस में शायद सबसे आगे रहे। पर हाल ही में Russia के द्वारा Pakistan और चाइना के इस मंसूबे के ऊपर पानी तब फेर दिया गया जब Russia और Argentina एक महत्वपूर्ण मिलिट्री डील को लेके बातचीत शुरू किया। दोस्तों बेसिकली Argentina के तरफ से जब 2015 में अपने बेड़े से मिराज थ्री जैसे एयरक्राफ्टों को रिटायर्ड किया गया, तब से ही Argentina एक supersonic फाइटर एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल करने का प्रयास कर रहा है। पर इस प्रयास के सामने सबसे बड़ा वादा है Britain. Britain और Argentina के बीच में 80 के दशक में लड़े गए Falklands वॉर की वजह से Britain के द्वारा एक तरीके से Argentina के ऊपर प्रतिबंध लगाया हुआ है और इस वजह से जितने बार भी Argentina के द्वारा कुछ अन्य देशों से हथियारों को खरीदने का प्रयास किया गया, तभी Britain इसको अपने इन्फ्लुएंस का इस्तेमाल करके रोक दिया। इवन दोस्तों देखा जाए तो साउथ कोरिया की तरफ से भी Argentina को एफ ए फिफ्टी जैसे एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया था, लेकिन Britain इसे इसलिए रोक दिया क्योंकि इन एयरक्राफ्टों में Britain के कंपोनेंट इस्तेमाल हो रहा है। और इस घटना के बाद चाइना को एक मौका मिला और चाइना के द्वारा Argentina में एक डेलीगेशन भेजते हुए Argentina के सामने जंग फाइटरों के प्रस्ताव रखा गया, जो कि चाइना के Chengdu Aircraft Corporation की तरफ से निर्माण किया गया है और Pakistan के Pakistan Aeronautical Complex में इसका पेंटिंग का काम होता है। कुछ दिन पहले जब इन एयरक्राफ्टों के डील को लेकर पाकिस्तानी मीडिया में फेक न्यूज का बाहर लगा था, तब पाकिस्तानी मीडिया में चर्चा ये हुआ कि Argentina के डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा 12 जंग फाइटर 17 ब्लॉक 3 एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए अपने 2022 के बजट में एक एलोकेशन किया गया है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया कि इन 12 एयरक्राफ्टों को खरीदने के लिए Argentina छह मिलियन डॉलर के एक रिक्वेस्ट रखा है। पाकिस्तानी मीडिया में यह भी दावा किया गया कि Argentina के एयरफोर्स के द्वारा जंग फाइटर को चुनने के लिए Russia, India और अमेरिका जैसे देशों के फाइटर एयरक्राफ्टों को ठुकराया गया है। इवन दोस्तों जहालत तो तब और बढ़ जाता है जब जद्दा में तैनात पाकिस्तानी काउंसलेट जनरल की तरफ से ट्वीट करते हुए दावा किया गया कि Argentina 12 जंग फाइटर ब्लॉक 3 को खरीदने के लिए 664 मिलियन डॉलर का बजट नेक्स्ट ईयर में रखने का बात कहा है। लेकिन दोस्तों Pakistan के मुंह के ऊपर तब तमाचा लगा जब Argentina के द्वारा 21 सितंबर के दिन इन सभी बातों को नकार दिया गया। दोस्तों रिपोर्टों के मुताबिक Argentina के सामने एयरक्राफ्टों का भरमार है और बताया जा रहा है कि Argentina को यूएस के तरफ से भी एफ ए एटीन जैसे एयरक्राफ्टों के साथ साथ एफ सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया है, जो कि एक बेहतरीन multi-role aircraft है और हर तरीके से Argentina के आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। दूसरी तरफ कई सारे खबरों में यह भी चर्चा किया जा रहा है कि भारत के द्वारा भी शायद Argentina को तेजस जैसे एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया है। पर दोस्तों इस लिस्ट में अमेरिका के घोर विरोधी Russia भी शामिल है और Russia के द्वारा भी Argentina को बीते कई महीनों से अपने फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर ऑफर किया जा रहा है। मतलब दोस्तों एक तरीके से देखें तो टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर और बेहतरीन से बेहतरीन एयरक्राफ्टों का ऑप्शन Argentina के सामने है। ऐसे में जब Pakistan दावा करता है कि उसके जंग फाइटर को Argentina के द्वारा चुना गया, तो इसमें दो ही कारण हो सकता है, आइदर यह दावा पूरा पूरी झूठ है या फिर Argentina को कोई ऐसा एयरक्राफ्ट चाहिए जो हवा में उड़ने के जगह में जमीन में ही रहे। पर दोस्तों अब हाल ही में रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Argentina और Russia के बीच में कोई छोटे मोटे नहीं बल्कि बड़े डील हो सकता है, जिनमें बताया जा रहा है कि Argentina के द्वारा आइदर 15 मिग 29 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदा जा सकता है या फिर 12 सुखोई 30 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदा जा सकता है। इवन खबर तो ये भी है कि इसे लेके Argentina और Russia के बीच में बड़े स्तर में नेगोशिएशन भी चल रहा है। जबकि दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि Russia के द्वारा Argentina को अपने Y A K one thirty trainer aircraft और एम आई सेवनटीन जैसे हेलीकॉप्टरों को बेचने का भी प्रयास चलाया जा रहा है। दोस्तों हाल ही में यह भी चर्चा में आया है कि Argentina के द्वारा Russia से एम आई वन सेवेंटी वन जैसे हेलीकॉप्टरों को खरीदने को लेकर चर्चा किया जा रहा है, जबकि जो Argentina के एम्बेसडर Russia में तैनात है, उनके द्वारा भी हाल ही में स्पुतनिक को एक इंटरव्यू देते हुए बताया गया कि Argentina दो रशियन ओरिजिन एम आई वन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल अपने अंटार्कटिक मिशनों में कर रहा है। दोस्तों, Argentina के एम्बेसडर की तरफ से यह भी जानकारी दिया गया है कि हाल ही में Argentina के गवर्नमेंट के द्वारा नया डिफेंस मिनिस्टर को भी तैनात किया गया है और वो Russia के साथ मिलिट्री चीजों को लेके बात कर रहे हैं। इवन इनमें कुछ रशियन हथियारों के साथ साथ कुछ महत्वपूर्ण नेगोशिएशन भी है और उनके द्वारा ये बताया गया है कि उन्हें फिलहाल एक्चुअली पता नहीं है कि कौन से चीजों के ऊपर बातचीत हो रहा है, लेकिन यथासंभव ये हेलीकॉप्टरों को लेके ही चर्चा हो रहा है। दोस्तों, कुल मिला के अगर देखा जाए तो Russia अपने हथियारों के ऑफर को लेके Argentina के साथ इस तरीके से लगा हुआ है कि इसे Pakistan जैसे देशों के द्वारा तोड़ पाना लगभग नामुमकिन है। ऊपर से जंग फाइटर जैसे एयरक्राफ्टों का ऑफर अगर Pakistan की तरफ से Argentina को किया गया है तो ये संभावनाएं तो शून्य के बराबर हो जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो जंग फाइटर पाकिस्तानी एयरफोर्स इस्तेमाल कर रहा है और जिन एयरक्राफ्टों को लेकर पाकिस्तानी मीडिया उछल कूद कर रहा है, इनमें कई सारे ऐसे इक्विपमेंट है जो रशियन, चाइनीज और ब्रिटिश ओरिजिन के है। इवन इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इजेक्शन सीट भी ब्रिटिश ओरिजिन के है, जिस तरीके के सीट का इस्तेमाल एफ ए फिफ्टी जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में हो रहा था। ऐसे में अगर Britain एफ ए फिफ्टी के डील को रोकने में समर्थ होता है तो आप सोचिए कि कैसे Britain जंग फाइटर के डील को भी रोकने में समर्थ होगा। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले आर डी नाइन्टी थ्री इंजन असल में रशियन ओरिजिन इंजन है। ऐसे में अगर Russia के द्वारा Argentina के साथ एयरक्राफ्ट के डील को लेकर चर्चा किया जा रहा है और Russia अगर Argentina के साथ बड़े मात्रा में हथियारों का डील करने में इंटरेस्टेड है तो Russia चाहे तो Pakistan के जंग फाइटर को ब्लॉक कर सकता है। फिलहाल जंग फाइटर में इस्तेमाल करने के लिए Russia के आर डी नाइन्टी थ्री इंजनों के अलावा कोई भी इंजन नहीं है। इवन अगर चाइना भी चाहेगा तो इन एयरक्राफ्टों में नए इंजनों को फिलहाल तो इस्तेमाल नहीं कर पाएगा, क्योंकि चाइना के खुद के पास भी अभी तक कोई इंजन नहीं है और चाइना अपने एयरक्राफ्टों में भी रशियन इंजनों का इस्तेमाल कर रहा है। मतलब अगर किसी भी हालत में Argentina के द्वारा जंग फाइटरों को चुना जाता भी है तो Russia या फिर यूके इसे आसानी से ब्लॉक कर सकता है। दूसरी तरफ अगर Argentina और Russia के बीच में डिफेंस डीलों के लिस्ट को देखा जाए तो यहाँ पे Russia Argentina को Pakistan के जंग फाइटर के तुलना में कई गुना बेहतर और कई गुना आधुनिक एयरक्राफ्टों का ऑफर किया है, जो कि सुखोई थर्टी के नाम से भी पहचाना जाता है। और इवन अगर Argentina चाहेगा तो सस्ते में मिग ट्वेंटी नाइन जैसे एयरक्राफ्टों को तुलनामूलक रूप में बड़े संख्या में भी खरीद सकेगा। इवन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Russia के पुराने मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्ट भी Pakistan के जंग फाइटर के तुलना में दुगना या उससे भी बेहतर है। इवन ये एयरक्राफ्ट अधिक ताकतवर, अधिक रेंज वाले और अधिक स्पीड वाला ऐसा एयरक्राफ्ट है जो अधिक से अधिक हथियारों को कैरी कर सकता है। मिग ट्वेंटी नाइन एयरक्राफ्टों को अगर जंग फाइटर के साथ कंपेयर किया जाए तो ये जमीन और आसमान का कंपेरिजन होगा। और ऊपर से अगर संख्या को भी देखा जाए तो Pakistan के द्वारा जहां पे जंग फाइटर को लेकर बताया जा रहा है कि Argentina बारह ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है तो Russia के तरफ से ऑफर में पंद्रह एयरक्राफ्टों को रखा गया है। कुल मिला के अगर Argentina सुखोई थर्टी या फिर मिग ट्वेंटी नाइन कोई सा भी aircraft को खरीदता है तो दोनों में ही Argentina का फायदा है, जबकि अगर जंग फाइटर को खरीदा जाता है तो ये सिर्फ एक ही काम में आएगा और वो है जमीन में खड़े करके डिस्प्ले करना। दोस्तों Russia के द्वारा Pakistan को ऐसा झटका दिया जाएगा ये तो शायद Pakistan कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा, और ऊपर से Pakistan Russia के साथ दोस्ती करने का सपना भी देख रहा है। तो दोस्तों सोचिए कि Pakistan के सपने के ऊपर तो पानी फिरा है, ऊपर से ये सपना अब Pakistan के लिए दुसपना बन गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।